इस वीडियो में हम बात करेंगे इफ, एल्स और एल्स इफ के बारे में। सबसे पहले बात सुनिए, इफ क्या होता है? इफ के अंदर बेसिकली आपको लिखना होता है एक ऐसी कंडीशन जो कि आपको या तो ट्रू देगी या तो फॉल्स। अब कई बार क्या होता है कि आप कुछ ऐसा लिखते हो जो कि ना ही ट्रू होता है ना ही फॉल्स, बट उसका रिजल्टेंट ट्रू या फॉल्स होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने इफ के अंदर लिख दिया two is greater than three, क्या टू थ्री से बड़ा होता है? नहीं होता है, तो आपको इसका रिजल्टेंट मिलेगा फॉल्स। तो इफ के अंदर basically at the end of the day क्या आ गया? फॉल्स। तो इफ हमेशा ट्रू या फॉल्स एक्सेप्ट करता है। अच्छा, अगर इफ के अंदर ट्रू आता है तो इफ का ब्लॉक चल जाता है। इफ और एल्स में से कोई एक ही ब्लॉक चलेगा, या तो इफ या तो एल्स। अगर इफ का ब्लॉक चला तो एल्स का ब्लॉक नहीं चलेगा, और अगर एल्स का ब्लॉक चला तो इफ का ब्लॉक नहीं चलेगा। इफ का ब्लॉक सिर्फ तभी चलता है जब उसके अंदर ट्रू आएगा। अगर इफ के अंदर ट्रू आया तो ही इफ का ब्लॉक चलेगा, और अगर वो ब्लॉक चला तो एल्स नहीं चलेगा। तो यहां पर अगर आप देखोगे तो एक कंडीशन है, या तो ऊपर वाला पार्ट चलेगा इफ, या तो नीचे वाला पार्ट चलेगा एल्स। तो अगर हम कुछ ऐसा लिख दें, if our age is greater than 18 vote, other than that don't vote. तो अगर हम देखें तो यहाँ पे एक कंडीशन हमने हमारे प्रोग्राम में लिखी है विच डज द वर्क, जो कि कंडीशनल्स का वर्क है।